मैं शशिकांत गुप्ते पिछले 35 वर्षों से ज्योतिष शास्त्र का अध्ययन भी कर रहा हूँ और व्यवसाय भी कर रहा हूँ। ज्योतिष शास्त्र एक विज्ञान है। अंतरिक्ष में जो राशियाँ हैं, ग्रह हैं, नक्षत्र पुंज है, इनका अध्ययन जिस शास्त्र से किया जाता है वह ज्योतिष शास्त्र है। ग्रहों की अपनी एक गति होती है, ग्रहों की गति को संचालित करता है सूर्य, और ग्रहों की जो आपस में बनने वाले योग हैं उसके अनुसार जो कुंडली देखी जाती है वैसे फलित किया जाता है। अब एक सामान्य ज्ञान का प्रश्न है कि जो अंतरिक्ष में ग्रह चल गोचर कर रहे हैं, उनकी अपनी गति है और उनके अनुसार, उनके गुणधर्म के अनुसार, उनके कारकत्व के अनुसार और राशियों के कारकत्व के अनुसार, नक्षत्रों के कारकत्व के अनुसार जो व्यक्ति पर असर होता है उसको ज्योतिष द्वारा बताया जाना चाहिए कि इस तरह सा असर आपके उस पर होगा, इस तरह की आपकी घटनाएं होंगी। लेकिन ये न बताते हुए किसी ग्रह के खराब या अनिष्ट परिणाम को बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ाकर बताकर और उसमें उपाय वाली बात शुरू हो जाती है, उपचार ज्योतिष शुरू हो जाता है। एक सामान्य ज्ञान का प्रश्न है कि अंतरिक्ष में जो ग्रह हैं और जो राशियां हैं या जो नक्षत्र हैं, उनको किसी भी माध्यम से, चाहे वो मंत्र करे, हवन करे, पूजन करे, शांत किया जा सकता है या उनके प्रभाव को कम किया जा सकता है या उनके प्रभाव को प्रभावित किया जा सकता है क्या? ये अगर व्यक्ति समझ ले तो इसमें उसके भ्रम में नहीं आएगा वो ज्योतिष के। वो ज्योतिष द्वारा जो भ्रम फैलाया जा रहा है, इसमें जो भय पैदा किया जा रहा है, उससे वो बचेगा। जो विज्ञान सम्मत विषय में एक सबसे बड़ी आवश्यकता होती है विश्लेषणात्मक और प्रयोगात्मक अध्ययन की। यहाँ प्रयोगात्मक और विश्लेषण अध्ययन करने की जरूरत ही नहीं है। व्यक्ति को डराओ और उपचार बताओ। ये एक व्यवसाय जो है चल रहा है, इस तरह का व्यापार चल रहा है, ये ज्योतिष शास्त्र के लिए गलत है। ज्योतिष शास्त्र का विकास नहीं हो रहा है, इन लोगों का विकास जरूर हो रहा है।